माता सीता के अपहरण के बाद भगवान राम की बानरों की सेना ने तुरंत लंका तक एक पुल बनाने का काम शुरू किया, जो समुद्र को पार करेगा और जंगल को लंका से जोड़ेगा। एक पुल बनाने के लिए पूरी सेना को पानी में फेंकने से पहले अलग अलग पत्थरों पे पहले भगवान श्री राम का नाम लिखा गया। ऐसा कहा जाता है कि भगवान राम नाम के पत्थर पर खुद होने के कारण समुद्र में डूबने के बजाय पानी में तैरने लगते हैं। जब वे यह सब देखते हैं तो बंदर बहुत खुश हो जाते हैं और जल्दी से पुल बनाने के प्रयास में पानी में पत्थर फेंकना शुरू कर देते हैं। भगवान राम की सेना जिस उत्साह, प्रतिबद्धता और जुनून के साथ पुल के निर्माण के लिए आगे बढ़ रही है, उससे भगवान राम बेहद प्रसन्न हैं। इसके अलावा उस समय वहाँ पर एक गिलहरी भी मौजूद थी, जो छोटे छोटे बालुओं के कण को अपने दांतों से खींचकर नदी में लाकर गिरा रही थी। यह क्रिया बार बार वह कर रही थी और ये क्रिया को एक बंदर दूर से देख रहा था। थोड़ी देर बाद बंदर गिलहरी को उसके छोटे रूप के लिए चिढ़ाता है। बंदर चिल्लाता है, अरे पानी से दूर रहो, तुम एक छोटी सी गिलहरी हो, आखिर तुम क्या चाहते हो, यह पत्थर तुम्हारे ऊपर गिरे और तुम मर जाओ। जब दूसरे बंदर यह सुनते हैं तो वो भी इसमें शामिल हो जाते हैं और गिलहरी का मजाक उड़ाते हैं। यह सब सुनकर गिलहरी काफ़ी उदास हो गई। यहाँ तक कि भगवान राम भी यह सब जानते हैं कि क्या हो रहा है, भले वह दूर से ही क्यों ना। जैसे ही गिलहरी की नज़र भगवान राम पर पड़ती है, वह उनके पास दौड़ती है और रोने लगती है। दुख से व्यथित गिलहरी श्री राम के साथ सभी बानरों की शिकायत करती है। उसके बाद भगवान राम उठते हैं और बानर सेना को दिखाते हैं कि कैसे गिलहरी द्वारा फेंके गए कंकड़ और छोटे छोटे पत्थर एक दूसरे से जोड़ने का काम कर रहे हैं। भगवान राम कहते हैं, आपके द्वारा फेंके गए सभी पत्थर हर जगह बिखर गए होते हैं, अगर गिलहरी ने इन कंकड़ों को नहीं डाला होता। गिलहरी ने जो पत्थर फेंके हैं वही उन्हें एक साथ जोड़ के रखा है। पुल के निर्माण में गिलहरी का योगदान उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि बानर सेना के सदस्यों का। यह सब कहने के बाद भगवान राम ने स्नेह दिखाने के लिए धीरे से गिलहरी को अपने हाथों में उठा लिया। उसके बाद श्री राम गिलहरी की मेहनत को स्वीकार करते हुए स्नेह से, प्यार से गिलहरी की पीठ पर हाथ फेरते हैं। जिस क्षण भगवान अपना हाथ हिलाते हैं, उसकी छाप गिलहरी के नाजुक शरीर पर देखी जा सकती है। उस समय से लोग यह मानते हैं कि गिलहरी के ऊपर जो सफ़ेद धारियाँ पाई जाती है, वे वास्तव में भगवान राम के अंगुलियों के निशान हैं, जो अंगुलियों के निशान के रूप में जानवर पर अपना आशीर्वाद देते हैं। गिलहरी की कहानी से सीख यह मिलती है कि दूसरे लोगों ने जो काम किया है उसका मजाक बनाना उचित नहीं है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कार्य में कितना अधिक या कितना कम योगदान करते हैं।